नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। यूपी एनएचएम नई भर्ती ANM staff nurse lab technician pharmacist के लिए ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। जिस दिन नोटिफिकेशन आया था उस दिन हमने नोटिफिकेशन को लेकर के जानकारी दी थी। उसके बाद फिर अगले दिन हमने एनएचएम से बात भी की थी, उनके आप जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है और जो ईमेल आईडी दी गई है हेल्पलाइन पर, हमने उस पर मेल भी किया हुआ था। कुछ इन्फॉर्मेशन वहाँ से प्राप्त हुई थी। फिर बाद में हमने अलग अलग प्रोग्राम में आवेदन को लेकर के भी कुछ प्रश्न पूछे थे जिस पर कोई जवाब नहीं आया था, बल्कि ये बोला गया था कि आप नोटिफिकेशन पूरा रीड कर लें। उसके बाद फिर हमने नोटिफिकेशन को दो तीन बार और अच्छे से पढ़ा और सारी चीज़ें क्लियर करके हमने आपको तीस तारीख को बता दी थी। तीस तारीख वाला वीडियो आप जा करके अभी भी आप देख लीजिएगा। अगर आपने वो वीडियो कम्प्लीटली देखा होगा तो यहाँ पर जो कुछ भी चीज़ें बताने वाले हैं, जो कुछ भी गलतियाँ हुई हैं कुछ लोगों से, वो गलतियाँ फिर आपसे नहीं हुई होंगी अगर आप वीडियो पूरा सुनते होंगे तो। हमारा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, लेकिन आपको सही जानकारी देने का प्रयास करते हैं। ऐसे बताने का तो कुछ भी बताया जा सकता है, दिक्कत किसको होगी? आपको होगी। और जो लोग बता करके निकल जाएंगे, फिर कल को आप उनसे बोलने जाएंगे कि आपने ऐसे कहा था, कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा, नुकसान उसमें आपका होता है। इसीलिए हमारा निवेदन होता है कि आप खुद से भी एक बार चीज़ों को समझने का प्रयास किया करें। बाकी आपको हमारे चैनल के माध्यम से हर संभव प्रयास होता है कि शत प्रतिशत आपको सही जानकारी देने का प्रयास करें। यहाँ पर आपको बताने वाले हैं कि एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर से आपने आवेदन किया है और डिफरेंट डिफरेंट से किया है, दोनों में किस प्रकार से करना चाहिए था और हमने क्या बताया था वो भी आपको बताएंगे। अगली चीज़ है कि जब नोटिफिकेशन में लिखा है कि ब्लैक पेन, चाहे वो जेल पेन हो चाहे वो बाल पॉइंट पेन हो, आप उसी से सिग्नेचर करिए। तो ब्लू पेन से सिग्नेचर करने की क्या हो सकता है? अभी ऑफलाइन एग्जाम होते हैं, वहाँ पे लिखा होता है इंस्ट्रक्शन में, या तो आप ब्लू या ब्लैक पेन कोई भी यूज कर लीजिए, डॉट पेन, जेल पेन नहीं, डॉट पेन गोला भरने के लिए जब पेपर ऑफलाइन होता है। लेकिन अगर वहाँ पे लिखा है कि नहीं ब्लैक पेन से ही करना है, अगर आपने ब्लू पेन से किया, फिर अगर वहाँ पर ओ एम आर सीट जाँच नहीं हुई तो गलती किसकी होती है? अभ्यर्थी की गलती होती है। इसी तरह से अगर यहाँ पर कोई दिक्कत हुई तो फिर गलती किसकी मानी जाएगी? हमने तो आपको उस दिन नोटिफिकेशन तो हमने पढ़ के बता दिया था आपको उसी दिन सारी चीज़ें, लेकिन आवेदन से संबंधित कुछ चीज़ें हमने आपको 28 तारीख को बताई थी और कुछ जो क्वेरीज थी आपकी जब हमने एनएचएम से बात कर ली थी 30 तारीख को बताया था हमने। तो किनका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है? मेरा निवेदन है कि आप अभी भी आवेदन चल रहा है, कोई भी अगर आपसे गलती हुई है उस गलती को आप सुधारने का प्रयास करिए। और इतना ही नहीं, मैं आपसे ये भी कह रहा हूँ कि आज जैसे हम बात कर रहे हैं एनएचएम से, आप भी एनएचएम से बात कर सकते हैं उनके हेल्पलाइन नंबर पे। इतना ही नहीं, नोटिफिकेशन को अगर आपने पूरा अच्छे से ना पढ़ा हो तो एक बार आप पूरा नोटिफिकेशन पूरा रीड करिए अच्छे से, एक एक लाइन। और सबसे पहले तो आप सभी वीडियो को लाइक और शेयर आप जरूर कर दीजिएगा। लाइक आपकी इच्छा, अगर आपको अच्छा लगे, पसंद आए वीडियो तो आप लाइक कर सकते हैं। शेयर आप सभी प्लीज़ कर दिया करें ताकि सभी तक सही और ऑथेंटिक जानकारी पहुंच जाए। और आगे की अपडेट के लिए अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, इसको छोड़ दीजिए।
जहाँ पर ऑनलाइन आवेदन संबंधित, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिखा है, a candidate can apply for variant for various vacant positions of ANM, staff nurse, lab technician and pharmacist allopathic. Separate application will be submitted for different programs. आपको अलग अलग ही आवेदन करना है। अब कुछ लोगों ने, अब मैं देखता हूँ कुछ लोग ऐसे इस तरह से जानकारी देने वाले भी हैं कि अलग अलग आवेदन करेंगे, कई आवेदन करेंगे तो आपका आवेदन रिजेक्ट हो जाएगा। अरे भैया अच्छे से एक बार पढ़ तो लीजिए आप, कहाँ पर रिजेक्ट होगा, कहाँ पर आवेदन करना है। रिजेक्ट यहाँ पर होगा, ना कि इसमें रिजेक्ट होगा। अगर आपने किसी एक प्रोग्राम से दो बार आवेदन कर दिया, जैसे किसी एक प्रोग्राम में सपोज that वहाँ पर Staff Nurse या ANM या फार्मासिस्ट या Lab Technician की भर्ती है, एक बार आपने अप्लाई कर दिया, फॉर्म भर दिया, अब दोबारा से आप उसी प्रोग्राम में उसी पद के लिए आवेदन करते हैं तो आपका दो बार आवेदन हो गया ना सेम चीज़ के लिए, वहाँ पर आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट हो सकता है, ना कि अलग अलग आवेदन करने के लिए। इवन यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपको मल्टीपल एप्लीकेशन अगर आप भरते हैं, चूँकि भरने के लिए आपको इसमें बोला गया है कि चूँकि अलग अलग प्रोग्राम के हिसाब से पद के लिए सीटें हैं, कई प्रोग्राम है उसमें कुछ प्रोग्राम में सभी के लिए सीटें नहीं हैं, कहीं पर ANM की सीटें नहीं हैं तो कहीं पर Staff Nurse की सीटें नहीं हैं। जैसे चार प्रोग्राम में ANM की सीटें हैं तो आप चार प्रोग्राम में ANM के लिए चार आवेदन करेंगे, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, आपको एक ही मोबाइल नंबर और एक ही ईमेल आईडी से आवेदन करना चाहिए था, हमने आपको यही बताया था। यहाँ पर देखिए आप सभी, यहाँ पर क्या लिखा है, जो कोविड वाला एक्सपीरियंस, आप पूरी बात सुनिएगा पहले, आप बोलेंगे कि ये तो कोविड वाला, इससे क्या मतलब है, आप पूरी बात सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा। कोविड वाले एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के लिए बोला गया था कि जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर यूज देंगे उस कोविड के सर्टिफिकेट निकलवाने के लिए, वही मोबाइल नंबर आप फॉर्म आवेदन के समय देंगे, ठीक है। मान लीजिए आप किसी पद के लिए आप सपोज that पाँच फॉर्म भर सकते हैं, पांच अलग अलग प्रोग्राम में, जैसे ANM में तो चार ही है, मान लीजिए किसी में पाँच आप भर सकते हैं, पाँच प्रोग्राम में आपके लिए सीटें हैं आपकी भर्ती के लिए, सपोज that staff nurse के लिए पाँच प्रोग्राम में सीटें सपोज that, ठीक है, या ANM में चार प्रोग्राम के लिए सीटें हैं, तो और आपके पास कोविड वाला एक्सपीरियंस है, आप बनवा सकते हैं, आपने बनवाया होगा क्यूआर कोड वाला अपने डिपार्टमेंट, अपने उस ज़िले के डिपार्टमेंट से, सरकारी डिपार्टमेंट से। तो उस स्थिति में एक आपने फॉर्म भरा, आपने वहाँ पर एक मोबाइल नंबर दिया, फिर वही मोबाइल नंबर आपने इस कोविड के लिए दिया होगा। अगर आप दूसरा फॉर्म भरते हैं, दूसरा मोबाइल नंबर यूज करते हैं, तो फिर दूसरे वाले मोबाइल नंबर का फिर से आपको नया कोविड सर्टिफिकेट निकलवाना होगा, क्योंकि क्या लिखा है कि जो नंबर आप आवेदन फॉर्म में देंगे मोबाइल नंबर, वही आपको नंबर से कोविड सर्टिफिकेट इशू करवाएंगे, तब वो कोविड सर्टिफिकेट वहाँ पर लगाएंगे तो आपका कोविड सर्टिफिकेट मान्य होगा, आपको वेटेज मिलेगा। अगर आपने पाँच आवेदन किए, पाँचों में अलग अलग मोबाइल नंबर आपने यूज कर दिया, तो क्या आप पाँच अलग अलग कोविड सर्टिफिकेट बनवाएंगे? जिस नंबर से जो फॉर्म भरेंगे उसी नंबर वाला कोविड सर्टिफिकेट वहाँ पे अपलोड करना होगा। तो बिल्कुल आपको सिंपल सी बात थी, हमने फर्स्ट डे आपको मतलब सत्ताईस अट्ठाईस को बता दिया था, हमने आपको नोटिफिकेशन के नेक्स्ट डेट ही मैंने आपको बता दिया था कि एक ही मोबाइल नंबर और एक ही ईमेल आईडी से आप सभी आवेदन करिए।
अलग अलग करने से दिक्कत आपको अगर होगी आगे तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि कहीं पर लिखा नहीं है पूरे इसमें नोटिफिकेशन में कि अगर आपने अलग अलग मोबाइल नंबर यूज किया तो आपको फॉर्म रिजेक्ट होगा, ठीक है। अगर आपने अलग अलग यूज किया है तो भी आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि सबके पास कोविड वाला सर्टिफिकेट नहीं है। जिनके पास नहीं है, अगर उन्होंने अलग अलग ऐसे आवेदन कर दिया है मोबाइल नंबर से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोविड वाला था और वही कोविड वाला एक ही आपने अलग अलग मोबाइल नंबर से फॉर्म भरे हैं, सब में आपने लगा दिया है, तो कोविड वाला आपका कैसे एक्सेप्ट होगा? क्योंकि जब जो कोविड वाला जिस फॉर्म में लगाए होंगे आप, सेम मोबाइल नंबर उस आवेदन में भी और कोविड में भी रहना चाहिए था, ठीक है। तो अगर आपने एक मोबाइल नंबर ईमेल आईडी से अगर आपने आवेदन किया है तो बहुत अच्छा है, बेस्ट है, कोई दिक्कत नहीं होना है, वैसे ही करना था आपको। और अगर आपने अलग अलग मोबाइल नंबर ईमेल आईडी भी यूज किया है तो उससे भी आपको परेशान नहीं होना है, बशर्ते वहाँ पर कोविड वाला जो है वही मान्य करेंगे उस फॉर्म में, जो मोबाइल नंबर फॉर्म में होगा, और उसी मोबाइल नंबर पर कोविड वाला क्यूआर कोड सहित एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जारी किया गया होगा। सभी को क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर ईमेल आईडी कितना यूज करना चाहिए था। एग्जाम डेट देखिए अलग अलग ही आपको मिलेंगे। एक पद जैसे ANM के चार प्रोग्राम है तो चारों प्रोग्राम के अलग अलग आपको एग्जाम डेट देखने को मिलेंगे, जहाँ तक हमें लग रहा है। हो सकता है कि Staff Nurse वाला कोई एग्जाम आपके जिस शिफ्ट में एग्जाम हो उनका भी उसी शिफ्ट में एग्जाम पड़ जाए, और मान लीजिए आप ANM जीएनएम दोनों थे, आपने दोनों के लिए फॉर्म भरा हुआ है, तो वहाँ पर आपको दोनों के एग्जाम देने को न मिल पाए, ऐसा हो सकता है। लेकिन किसी एक ही पोस्ट के लिए ANM है, Staff Nurse है, Lab Technician है, फार्मासिस्ट है, एक ही पद के लिए आपके जितने भी प्रोग्राम के अलग अलग जो फॉर्म भरे जा रहे हैं तो उसी तरह से अलग अलग एग्जाम भी देना चाहिए NHM विभाग को, नहीं तो आपके फॉर्म भरने का क्या मतलब होगा। अब एक चीज़ यहाँ पे और देख लीजिए, जैसे ये फोटो के लिए था कि बैकग्राउंड वाइट हो प्रिफरेबली, अदर बैकग्राउंड रहेगा तो दिक्कत नहीं होना है, ठीक है। प्रिफरेबली लिखा है ना, ये नहीं लिखा, ये नहीं लिखा कि बिल्कुल इसेंशियल है, मैंडेटरी है, ऐसा नहीं लिखा है। तो अदर बैकग्राउंड भी अगर आपके फ़ोटो का है तो भी चल जाना है। फ़ोटो आपका सही रहना चाहिए, फ़ोटो का फॉर्मेट भी दिया जाता है कि फ़ोटो बिल्कुल आप सामने देख रहे हो। कई तरह की चीज़ें होती हैं जो हमने आपको बताई हुई ऑलरेडी। यहाँ पर देखिए सिग्नेचर के लिए the applicant has to sign on white paper with blank ink pen. यहाँ पे ऐसे नहीं लिखा कि अगर आप ब्लैक से नहीं करेंगे तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, ब्लू से कर दिया है तो आपने तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। बस ये हो सकता है कि आपके एडमिट कार्ड पे आपका सिग्नेचर शो होना चाहिए, ऐसा ना हो सिग्नेचर बहुत उस पर धुंधला दिखाई दे, सही से ना आप शो करें, बस ये सब दिक्कतें हो सकती है मे बी। यहाँ पर कोई अनिवार्य नहीं लिखा है कि बिल्कुल आपको ब्लैक पेन से करना था, लेकिन ब्लैक पेन यूज करना है आपको, हैज टू साइन, मतलब इस इसका हिंदी मतलब हो गया कि आपको ब्लैक पेपर से साइन करना है। ये नहीं लिखा कि बिल्कुल अनिवार्य रूप से। तो जो चीज़ें हैं नोटिफिकेशन में हमें उसी तरह से करना चाहिए। अगर आपने ब्लू पेन से साइन कर दिया है, आपको परेशान नहीं होना है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा। बस ये प्रॉब्लम हो सकती है कि एडमिट कार्ड पर आपके शो होना चाहिए सिग्नेचर, बाकी दिक्कत नहीं होना चाहिए। 99% है कि आपका शो होगा। बाकी मैं एक बार NHM से अभी मैं मेल करूंगा एक, हमने मेल किया नहीं, बाकी हम बात भी करने की कोशिश करेंगे कल की डेट में वर्किंग जो समय है, तो जो कुछ भी रिप्लाई वहाँ से मिलेगा हम आपको बता देंगे, ठीक है। बाकी 99% है कि आपको दिक्कत नहीं होनी है।
तो बस यहाँ पर इतनी ही बातें करनी थी, बाकी आपके मन में कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी हो आप पूछिए, हम आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से उस पर कंप्लीट जानकारी देंगे। और वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।